यदि आप कोई मोबाइल का ऐप से लोन लेना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। आप ये वीडियो देख लीजिए, उसके बाद आप डिसाइड कीजिएगा कि हमें लोन लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। तो मोबाइल ऐप्स अभी बहुत सारा मार्केट में ऐप्स आया हुआ है, जो NBFC apps है, नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी का ऐप्स है। ये ऐप्स जो है आपको लोन प्रोवाइड करता है सिर्फ आपका आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पे। तो ये लोन आपके लिए बहुत बड़ा खतरनाक साबित हो सकता है। अब ये कैसे खतरनाक साबित होगा, इसी के बारे में आज की इस वीडियो हम लोग डिस्कस करेंगे। यदि ये पूरा आप वीडियो देख लीजिएगा तो ये मेरा गारंटी है कि आप कोई भी NBFC app से लोन लेने से बचिएगा, ठीक है। तो इसका जो भी खामियां है और जो भी अच्छाई है, जो भी बुराई है, वो टोटल आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आप जो है वीडियो को आखिरी तक जरूर देखिए। फिर भी यदि आपका मन में कुछ भी प्रश्न हो, कुछ भी सवाल हो, तो आप लोग comment कीजिएगा, हम सभी का comment का जो है जवाब देते हैं। लेकिन शर्त यही है कि जो बात वीडियो में बता दिया गया है उसी को आप लोग दोबारा पूछेंगे तो जवाब नहीं मिलेगा, कुछ नया बात होना चाहिए, ठीक है। तो उस पर हो सकता है हम भी और जानकारी लेंगे, research करेंगे, ठीक है। तो देखिए, जब भी आप कोई भी NBFC app से लोन लेते हैं तो ये ऐप्स का सबसे पहला जो है ये प्रोसेसिंग फी काफ़ी ज़्यादा रहता है, यानी कि प्रोसेसिंग जो चार्ज लिया जाता है वो काफ़ी हाई रहता है। हालांकि ये ऐप्स आपको फर्स्ट टाइम बहुत हैवी लोन नहीं दे देगा, दस हज़ार, पाँच हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार इतना ही लोन देता है ज़्यादातर फर्स्ट टाइम। यदि फर्स्ट लोन लेके आप रिपेमेंट करेंगे तो आपको ये ज़्यादा देगा। तो यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल लेके चलते हैं, मान लेते हैं यदि आप पंद्रह हज़ार रुपया लोन ले रहे हैं तो ऐसे स्थिति में आपका लगभग लगभग पच्चीस सौ रुपया ये लोग प्रोसेसिंग फी काट लेता है। तो आपका बैंक में डिपॉजिट किया जाएगा बारह हज़ार पाँच सौ रुपया। साथ ही साथ इस पर जो इंटरेस्ट लग रहा है ये पंद्रह हज़ार रुपया पे, तो मान लेते हैं इंटरेस्ट जोड़ के जो है अठारह परसेंट, मतलब अठारह हज़ार रुपया हो गया टोटल। पंद्रह हज़ार आपने लोन लिया और तीन हज़ार इंटरेस्ट मान लेते हैं अठारह हज़ार। साथ ही साथ यहाँ पर हम ये भी मान लेते हैं कि आपने छः महीना का EMI बनाया तो तीन हज़ार रुपया जो है प्रति मंथ लग रहा है। ऐसे स्थिति में यदि आप दो महीना जो है ये लोन को रिपेमेंट कर देते हैं तो आपने छः हज़ार रुपया जमा कर दिए, अब अठारह हज़ार में से छः हज़ार माइनस हो गया तो बचा अब बारह हज़ार रुपया। तो ऐसी स्थिति में बारह हज़ार जो रेस्ट बचा हुआ है ये ऐप्स का लोन मतलब आपके ऊपर, यदि आपके पास बारह हज़ार रुपया आ जाता है और आप चाहते हैं कि टोटल जो है हम पैसा जमा करके मतलब लोन का जो है लोन को क्लोज कर दे, तो ऐसी स्थिति में ये चीज़ नहीं होगा। मतलब हो तो जाएगा बंद, लेकिन आपको बारह हज़ार रुपया पे करना होगा। यदि आप एक ही साथ बारह हज़ार रुपया जमा कर रहे हैं, हालांकि आप जो है यहाँ पे दो महीना ही जमा किए, चार महीना आपका और शेष बचा हुआ है, ऐसे स्थिति में ये ऐप्स वाले को कम पैसा में जो है ये सेटलमेंट करना चाहिए, क्योंकि बारह हज़ार तो छः महीना में आपको जमा करना था आगे टोटल, लेकिन आप दो महीना किए तो अब चार महीना में आप बारह हज़ार करेंगे, लेकिन आप एक ही साथ कर रहे हैं तो ऐसे भी स्थिति में यहाँ बारह हज़ार ही लेगा। लेकिन बैंक में ऐसा नियम नहीं है। यदि आप बैंक में जाएंगे तो यदि आप मान लेते हैं बैंक से तो हैवी ही लोन लेता है, मान लेते हैं यदि आप एक लाख रुपया लोन लेते हैं तो हर महीना इंटरेस्ट जोड़ा जाता है। यदि एक लाख रुपया लिए और पाँच पाँच हज़ार का आप किस्ता बनाते हैं मान लेते हैं, और बीस माह का आपका किस्ता है मान लेते हैं यहाँ पे, हालांकि बीस माह का किस्ता होता नहीं है, पाँच हज़ार का जो है राउंड फिगर में अच्छा रहेगा, बीस माह का बनाने में। तो ऐसे स्थिति में यदि आपने बैंक से एक लाख रुपया लिए तो फर्स्ट मंथ का यदि एक हज़ार रुपया बैंक का इंटरेस्ट हुआ तो फर्स्ट मंथ में एक हज़ार एक लाख में जोड़ देगा। और यदि आप फर्स्ट किस्त जमा करते हैं पाँच हज़ार रुपया तो अब रेस्ट जो है नाइन्टी सिक्स थाउजेंड आपके ऊपर बचता है। तो अगले मंथ में अब नाइन्टी सिक्स का जो ब्याज चलेगा तो वहाँ पे एक लाख का ब्याज चला था एक हज़ार, तो अब नाइन्टी सिक्स थाउजेंड का ब्याज जो चलेगा, ठीक है, ये एक लाख से कम है तो यहाँ पे एक हज़ार से कम आपको ब्याज लगेगा, हो सकता है नौ सौ रुपया लगे, ठीक है। और फिर, फिर जो है आप अगला महीना पाँच हज़ार रुपया जमा कर दिए तो अब जो है मूलधन प्रिंसिपल अमाउंट वो धीरे धीरे कम होते जाएगा, ठीक है, ये ऐसा नियम है। लेकिन apps में ऐसा नियम नहीं है, आप जितना लोन लिए उस पर जो भी इंटरेस्ट होगा एक ही बार आपके माथे पे थोप दिया जाएगा और आपको वो रिपेमेंट करना होगा। और यदि मान लेते हैं किसी कारणवश आप रिपेमेंट नहीं करते हैं तो ऐसे स्थिति में जो भी आप N B F C app से लोन लेते हैं और रिपेमेंट टाइम पे नहीं करते हैं, आपका एक भी ई एम आई चूक जाता है तो ये लोग तो काफ़ी हैवी जो है आपके ऊपर पेनल्टी लगा देता है। साथ ही साथ आपका सिविल स्कोर भी बहुत जल्द जो है नीचे आ जाता है। नेक्स्ट है कि ये लोग आपका इज्जत का भी धज्जी उड़ाता है, इज्जत का वाट्स लगा देता है। अब कैसे लगाता है वो हम आपको इस वीडियो में बताते हैं कि जैसे ही आप कोई भी N B F C apps को अपना मोबाइल में इंस्टॉल करते हैं तो जैसे आपका apps इंस्टॉल होगा तो वहाँ से आपको कुछ परमिशन मांगा जाए। परमिशन जैसे मान लीजिए आपको कॉन्टैक्ट का परमिशन मांगा गया तो आप अलाउ कर देंगे। साथ ही साथ आपको गैलरी से परमिशन मांगा जाएगा, गैलरी का परमिशन मांगा जाएगा, वहाँ भी आप अलाउ करेंगे। लोकेशन का परमिशन वो भी आप अलाउ करेंगे, मैसेज का परमिशन वो भी आप अलाउ करेंगे। तो ये जो आप अलाउ अलाउ कर दिए ये आपके लिए बहुत खतरनाक साबित हो सकता है। आपने तो अलाउ कर दिया, यानी कि अब आप जो है, यानी कि अब जो है वो कंपनी आपका गैलरी का जो है टोटल फोटो देख सकता है, वीडियो वगैरह देख सकता है। साथ ही साथ आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट भी वो एक्सेस कर सकता है। आप अपना मोबाइल में जितना व्यक्ति का कॉन्टैक्ट जो है आपने अलाउ कर दिए हैं तो ऐसी स्थिति में आप कॉन्टैक्ट में जितना व्यक्ति का नाम सेव किए हैं, नंबर सेव किए, वो सभी वो कंपनी के पास चले गया। साथ ही आप किस लोकेशन से ऐप को इंस्टॉल किए हैं वो लोकेशन भी गया। तो यहाँ पे लोकेशन से कोई भी दिक्कत नहीं हो सकता है। सबसे भयानक दिक्कत होता है गैलरी और कॉन्टैक्ट से। क्या दिक्कत होता है अब वो हम आगे बताते हैं। मान लेते हैं यदि आपका एक भी ई एम आई बाउंस होता है तो ऐसी स्थिति में ये लोन वाला जो apps है ये सबसे पहले आपको फ़ोन करेगा। यदि आप उसका फ़ोन का जवाब दे दिए, अच्छे से बात कर लिए तो ठीक है, हालांकि अच्छे से बात भी कर लेंगे तो वो कहेगा आज ही आप जो है ई एम आई पेमेंट कीजिए। हालांकि यदि आपके पास ई एम आई रहता, पैसा रहता, तो आप एक दिन बिफोर जो है उसको पेमेंट कर देते, यानी कि आपको पेनल्टी भी नहीं देना पड़ता। तो कोई भी व्यक्ति जानबूझ कर जो है ई एम आई को बाउंस नहीं होने देता है। यदि पैसा नहीं है, कोई परेशानी में फंस गया है, तो ऐसी स्थिति में कोई भी व्यक्ति का ई एम आई बाउंस होता है। तो यदि आपके साथ भी ऐसा होता है, ई एम आई बाउंस हो जाता है, अगले दिन ही फ़ोन आ जाएगा apps वाले का और आपको कहेगा कि आज ही जो है आप पेमेंट कीजिए। यदि आप उस दिन में पेमेंट नहीं करते हैं तो भर दिन में कम से कम समझ सकते हैं आपकी पचास से साठ कॉल आपको आ जाएगा। तो ऐसे स्थिति में यदि आप फ़ोन नहीं उठाते हैं और अच्छे से बात नहीं करते हैं और ई एम आई पेमेंट नहीं करते हैं तो ऐसे स्थिति में आपका कॉन्टैक्ट डिटेल ये N B F C apps वाले के पास पहुंच गया है। अब ये क्या करेगा, आपका कॉन्टैक्ट डिटेल को पढ़ेगा, उसमें देखेगा आपने किसका किसका जो है नंबर को सेव किए हैं। बहुत व्यक्ति जो नंबर सेव करता है वो पापा जी के नाम से करता है, बहुत अंकल जी, मामा जी, इसी प्रकार से और भी पता नहीं क्या क्या नाम से सेव करता है। तो आप लोग जो इस टाइप का कॉन्टैक्ट डिटेल सेव किए हैं, सबसे पहले ये लोग को वो जो है apps वाले फ़ोन करेगा, वो लोन एप्लीकेशन वाले फ़ोन करके आपके बारे में बताएगा। क्योंकि जैसे आप लोन ले रहे थे, जिस टाइम लोन ले रहे थे उस टाइम आपने आधार कार्ड दिया था, पैन कार्ड दिया था, आपका नाम पता हर चीज़ उसके पास है। साथ ही साथ आपका एक सेल्फी फ़ोटो लिया जाता है, यानी कि आपकी एक सेल्फी लिया जाता है, वो भी फोटो जो है उसके पास है। ये लोग क्या करेगा, मतलब ये लोग का व्हाट्सएप पे आपका फ़ोटो भेजेगा, साथ ही साथ फ़ोन भी करेगा और वहाँ पे व्हाट्सएप पे लिख के भेजेगा कि ये व्यक्ति लोन फ्रॉड किया है। तो अब आप समझिए कि दस बारह हज़ार के चक्कर में आपका जितना रिश्तेदार है, सबसे पहले ये लोग रिश्तेदार को ही टारगेट करता है। तो ऐसा जो भी कॉन्टैक्ट होगा वो सभी को फ़ोन कर करके आपके बारे में बताएगा कि इन्होंने लोन फ्रॉड किया है। तो अब समझिए आपका इज्जत का कितना वाट लग गया। हालांकि कोई भी आरबीआई का ऐसा गाइडलाइंस नहीं है, यदि कोई व्यक्ति लोन का रिपेमेंट नहीं करता है तो उसका कॉन्टैक्ट डिटेल में जितना कॉन्टैक्ट है वो सभी को फ़ोन करके इस टाइप का भाषा का उपयोग करना। यदि ऐसा आपके साथ कोई करता है तो आप उस कंपनी पर मानहानि का केस कर सकते हैं। हालांकि मानहानि का केस कैसे फाइल किया जाता है इस विषय पर मैंने एक फेवरेट वीडियो पहले बना दिया है, आप मेरा प्रीवियस वीडियो को जाके देख सकते हैं। जब भी आप कोई भी ऐप से लोन लेते हैं तो वो ऐप्स को सबसे पहले इंस्टॉल करना होता है। इंस्टॉल करने के बाद परमिशन को अलाउ करना होता है। तो आपका जितना कॉन्टैक्ट डिटेल है, गैलरी का है, लोकेशन का है, ये टोटल तो परमिशन आपने दे दिया। उसके बाद apps जो है आपको लोन नहीं देगा, यानी कि आपको जो है ये लोन के लिए क्वालिफाई नहीं करेगा। तो ऐसे स्थिति में ये आपसे जो डाटा लिया गया है इसे डिलीट नहीं करता है। यदि आपको ये बात विश्वास नहीं हो रहा है तो आप कोई भी लोन एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके देख लीजिएगा। और यदि आप उस पर आवेदन करते हैं और आपका आवेदन रिजेक्ट कर दिया जाता है या कह मतलब ऐसा कुछ लिखा आता है कि आप एक महीना के बाद जो है दोबारा अप्लाई करें, अभी आपके लिए कोई ऑफर मेरे पास नहीं है, तो उस दिन से आपको काफ़ी सारा मैसेज आने लगेगा लोन के रिगार्डिंग अलग अलग कंपनी का। आखिर आपका ये नंबर अलग अलग कंपनी के पास कैसे पहुंचा? जब भी आप कोई एक apps को इंस्टॉल करते हैं और इस टाइप का परमिशन देते हैं, उस दिन से काफ़ी सारा जो है लोन के रिगार्डिंग आपको मैसेज आने लगता है और वो लोग का इंटरेस्ट रेट काफ़ी ज़्यादा होता है। तो आपको ये चीज़ भी ध्यान रखना होगा। अब आप कहिएगा कि हमको तो आप काफ़ी डरा दिए कि ऐप से आप हम लोन कैसे लेंगे, तो लोन लेंगे कहाँ से? तो देखिए, आप ऐप से लोन जैसे लेते हैं और रिपेमेंट नहीं करते हैं तो बहुत जल्दी जो है आपका सिविल स्कोर ख़राब हो जाता है। ठीक है, तो आप लोन लेंगे कहाँ से? अब चलिए इसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। तो जब भी आप लोन लेना चाहते हैं तो आप कोई भी बैंक से संपर्क कर सकते हैं। आपका जो भी बैंक में अकाउंट है आप उस बैंक से संपर्क कीजिए। आजकल बैंक भी जो है apps के तरह ही बहुत क्विकली लोन दे रहा है। जैसे यदि हम एसबीआई बैंक का एग्जांपल लें तो एसबीआई का जो योनो apps है इसमें आपको काफ़ी सारा लोन का ऑफर देखने को मिल जाएगा। जैसे होम लोन है, कार लोन है, बाइक लोन है, personal loan है, इस टाइप का काफ़ी सारा लोन है। और आप मात्र दो से तीन क्लिक में आप अपना बैंक में वो पैसा को लोन का जो है जो भी अमाउंट है वो आप डिपॉजिट कर सकते हैं। हालांकि ये ऑफर बैंक के द्वारा टाइम टू टाइम सभी व्यक्ति को लगभग लगभग दिया ही जाता है। हालांकि यदि आप बैंक में जाके पता करेंगे तो बैंक सबसे पहले आपको कहेगा क्या आप आईटीआर फाइल करते हैं। तो यदि आप तीन साल से ज़्यादा समय से आईटीआर फाइल कर रहे हैं तो ऐसे स्थिति में बैंक से बहुत जल्दी क्विकली लोन मिल जाता है। लेकिन यदि आप आईटीआर फाइल नहीं करते हैं तो विदाउट आईटीआर का भी बैंक से लोन लेने का प्रोविजन है। यदि आपका सिविल स्कोर अच्छा रहता है और बैंक में आप एक जो है एवरेज बैलेंस को मेंटेन करके रखे हुए हैं, तो ऐसे भी स्थिति में आपको लोन एक से दो लाख तक बहुत ईजिली मिल जाता है। हालांकि कोई भी आपको ऐप्स जो मार्केट में चल रहा है N B F C app, ये लोग एक से दो लाख लोन आपको फर्स्ट टाइम कभी भी नहीं देगा। लेकिन बैंक वाला जो है आपको एक से दो लाख तक ईजिली लोन दे देता है, वो भी दो से तीन क्लिक में लोन जो है आपका अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाता है। तो ये बहुत ईजी है। यदि आपका भी कोई बैंक में अकाउंट है तो उस बैंक का जो भी apps है आप उस apps को इंस्टॉल करके ट्रैक कर सकते हैं। लेकिन आपको जो भी N B F C apps है, जो भी N B F C company है, इससे लोन लेने से बचना ही चाहिए। तो यदि पैसा का काफ़ी सख्त ज़रूरत हो, ऐसे ही स्थिति में आपको लोन लेना चाहिए और फिजूल खर्ची करने के लिए लोन नहीं लेना चाहिए। तो वो आप अपना रिक्वायरमेंट के हिसाब से देख लेंगे कि आपको क्या करना है।